Hello friends, welcome to agriculture with Adarsh. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो बीज पर होने वाला है कि बीज क्या होता है और यह कितने प्रकार का होता है और इसके प्रकार के बारे में हम लोग डिटेल से जानेंगे। बीज क्या है? आवृत बीज पौधों में बीज फल के अंदर बनने वाली वह विशेष संरचना है जो बीजांड के निषेचन के बाद परिवर्तित होती है। प्रत्येक बीज वास्तव में एक छोटा सा पौधा है जो भ्रूण के रूप में एक या अधिक कवचों में सुरक्षित रहता है। अंकुरण के लिए इसमें थोड़ा सा भोजन भी सुरक्षित रहता है। बीज कहलाता है। अब इसके प्रकार के बारे में देखेंगे तो बीज के प्रकार, टाइप्स ऑफ seed. आवृतबीजी पौधे दो प्रकार के होते हैं, एक बीजपत्री और दो बीजपत्री। जिनकी बीज में भ्रूण एक बीजपत्री वाला होता है, ये भ्रूण में एक बीज पत्र होगा वो क्या कहलाएगा? एक बीजपत्री। और जिसके बीज में दो बीजपत्र होगा वो क्या कहलाएंगे? दो बीजपत्री। ठीक है, तो इन दोनों में क्या अंतर है अब हम लोग वो देखेंगे। एक बीजपत्री और दो बीजपत्री में जो अंतर होता है उसको देखेंगे। एक बीजपत्री, पहला नंबर, बीज में एक ही बीजपत्र अग्रस्थ स्थिति में होता है, इसको स्क्यूलेटम कहते हैं। द्विबीजपत्री, भ्रूण में पार्श्व स्थिति में दो बीजपत्र होते हैं, अर्थात इसमें पार्श्व स्थिति में क्या होते हैं? दो बीजपत्र, दो बीजपत्र होते हैं। किसमें? द्विबीजपत्री में। और एक बीजपत्री में क्या होता है? एक ही बीजपत्र होता है, वो भी अग्रस्थ स्थिति में। ठीक है, तो दूसरा पॉइंट क्या है? प्रायः बीज, प्रायः भित्ति बीज आवरण से जुड़ी रहती है। जो भित्ति होती है वो बीज आवरण से क्या होती है? जुड़ी हुई रहती है। और उसमें क्या होता है? फल भित्ति तथा बीज आवरण अलग-अलग होता है, अर्थात इसमें फल भित्ति और बीज दोनों क्या होते हैं? अलग-अलग होते हैं। तीसरा पॉइंट देखते हैं, अधिकांश बीज भ्रूणपोषी होते हैं, भ्रूणपोष खाद्य पदार्थ संचित करता है। अर्थात जो अधिकांश बीज होते हैं वो क्या होते हैं? भ्रूण, भ्रूणपोषी होते हैं। और उनके भ्रूणपोष में क्या होता है? खाद्य पदार्थ। वो कौन होते हैं? वो एक बीजपत्री होते हैं। ठीक है, और द्विबीजपत्री में क्या होता है? अधिकांश बीज जो होते हैं अभ्रूणपोषी होते हैं और इनका खाद्य पदार्थ क्या होता है? खाद्य पदार्थ बीज पत्र में संचित रहता है। इनका जो खाद्य पदार्थ होता है वो कहाँ संचित रहता है? बीज पत्र में। और एक बीज पत्री में खाद्य पदार्थ कहाँ संचित रहता है? भ्रूणपोष में। ठीक है, तो हम लोग चौथा पॉइंट देखेंगे। चौथा पॉइंट जो है, प्रांकुर व मूलांकुर प्रायः क्रमशः प्रांकुर चोल तथा मूलांकुर चोल से ढके रहते हैं। ठीक है, और इसमें द्विबीजपत्री में क्या होता है? इस प्रकार के आकार नहीं होते, अर्थात उसमें मूलांकुर और प्रांकुर नहीं होते हैं। किसमें नहीं होते हैं? द्विबीजपत्री में। ठीक है, दो बीजपत्री में क्या होते हैं? मूलांकुर प्रांकुर नहीं होते हैं, एक बीजपत्री में उपस्थित होते हैं। ठीक है, अब बीजों का अंकुरण, बीजों का अंकुरण सामान्यतः दो प्रकार का होता है। बीजों का जो अंकुरण होता है वो कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। अब इसके बारे में जानेंगे। एक तो भूमियोपरिक होता है अंकुरण और दूसरा क्या होता है? अधो भूमियोपरिक। ठीक है, तो अब इसके बारे में हम लोग देखेंगे। यह दो प्रकार के बीज अंकुरण बीज पत्रों के व्यवहार से प्रदर्शित होते हैं। यद्यपि यह क्रिया बीज पत्राधार या बीज पत्रोपारिक के ढकने से होती है। अंकुरण की आवश्यक परिस्थितियाँ जल, वायु, उचित ताप तथा खाद्य पदार्थ ही प्रमुख होते हैं। बाद में प्रकाश की कमी से अंकुर खराब हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा ताकि उनको भी इस विषय से संबंधित जानकारी मिल सके। और हम लोग मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।